हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा एक question XOR of sum of all pairs. ठीक है, तो आपको एक एरे दिया गया है, let us say A B C D. तो इसके सारे पेयर्स का सम क्या है? पेयर्स मतलब हर हर एक के साथ पेयर अप करेंगे, जैसे A plus A, A plus B, A plus C, A plus D, फिर बी सबके साथ करेगा, B plus A, B plus B, B plus C, B plus D, फिर सी करेगा, C plus A, C plus B, C plus C, C plus D, D plus A, D plus B, D plus C, D plus D. तो ये सारे आपके क्या निकल आए? सम ऑफ पेयर्स, सारे पेयर्स का सम, हर एक का इंडिविजुअल सम। तो उनका XOR आपको निकाल के देना है। आपको ध्यान रखना है कम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर नहीं होनी चाहिए, ओ एन में होना चाहिए। पर गौरतलब बात यह है कि लेकिन आपके पेयर्स तो एन स्क्वायर होते हैं, क्योंकि हर एक को हर एक के साथ मैप किया ना। ये देखिएगा, ए वाले ए वाले चारों, बी वाले चारों, सी वाले चारों और फिर डी वाले चारों। ठीक है, तो पेयर्स आपके एन स्क्वायर हैं, लेकिन फिर भी आपको XOR of all pairs, XOR of sum of all pairs निकालना है। ठीक है, XOR ऑफ किनका XOR? सारे पेयर्स का सम। ये एक एक पेयर है, एक एक पेयर, उस पेयर का सम निकाल लिया हर एक का, उनका XOR आपको निकाल के देना है। That is what the question is. साथ में मैंने आपको कांस्टेंट बता दिया, एन स्क्वायर में नहीं करना, ओ एन में करना है। तो जैसे आपका एरे है अगर ए बी सी और डी, तो इसके सारे पेयर्स लिख लेते हैं। ए का खुद ही के साथ पेयर, उसका सम क्या होगा? ए प्लस ए। ए का बी के साथ पेयर, उसका sum A plus B, A plus C, A plus D. A वाले सारे पेयर्स हो गए, A A, A B, A C, A D. अब बी वाले सारे pairs, B A, B B, B plus C, B plus D, C plus A, C वाले C plus A, C plus B, C plus C, C plus D, D वाले सारे D plus A, D plus B, D plus C, D plus D. तो आपका सारे पेयर्स आ गए। ठीक है, इनका सबको XOR निकालना था, एन स्क्वायर में नहीं ओ एन में। तो देखिए XOR जब निकालते हैं तो कभी भी सेम वैल्यू का सेम वैल्यू के साथ XOR जीरो ही आता है। वन वन जीरो जीरो का वन वन जीरो जीरो के साथ XOR देख लीजिए, सेम बिट के नीचे सेम बिट होगी तो जीरो ही आएगा। तो अब ए प्लस बी और बी प्लस ए एक दूसरे को काट देंगे, ए प्लस सी और C plus A, A plus D और D plus A, B plus C और C plus B, B plus D और D plus B, C plus D और डी प्लस सी। जो बचेगा वो two A, two B, two C और टू डी है। तो बेसिकली आपको टू ए XOR two B XOR two C XOR two D ही निकालने की जरूरत है। Code it up. तो ओ एन में हो गया क्योंकि अब हमें सिर्फ बीच में एक बार लूप लगाकर XOR निकालने की जरूरत है।
Sir XOR two into val, ठीक है, आइए सबमिट करके देखते हैं। तो this would do. Meanwhile मैं आपको एक और चीज़ बता सकता हूँ कि हम ऐसा भी कर सकते थे कि सबका बस ज़ॉर निकाल लेते, मतलब लगे हाथों हम ये भी देख सकते हैं कि हमें अगर ये कहा जाए कि, अ, two A XOR two B XOR two C XOR two D निकालने को कहा जाए तो आप टू को कॉमन बाहर निकाल सकते हो और ए ज़ॉर बी ज़ॉर सी ज़ॉर डी निकाल के उसको टू से मल्टीप्लाई कर सकते हो, एक ही बात है। ठीक है, ये प्रॉपर्टी क्यों होल्ड करेगी? देखिए टू ए क्या करता है, जो भी ए का बिट है उसको एक बिट से शिफ्ट कर देगा और नीचे जीरो डाल देगा। टू बी बी के नीचे एक जीरो डाल देगा, टू सी नीचे एक जीरो डाल देगा, टू डी, जब भी आप टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो सारी बिट एक ऊपर शिफ्ट हो जाती है और नीचे से एक जीरो इंट्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, अब उनका आप ज़ॉर लोगे तो ऊपर वाली बिट्स तो सेम ही है, तो आपका जो टोटल ज़ॉर आएगा, जैसे कि एक बार एग्जांपल भी ले सकते हैं, लेट अस से ए इज, uh, कुछ भी मैं लिख लेते हैं, चलिए A is let us say one one zero zero one zero, इतना ही है। B is one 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 zero one, C is, uh, one one zero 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 zero, D is one zero one zero one zero. ठीक है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ आप टू ज़ॉर टू इंटू ए ज़ॉर बी ज़ॉर सी ज़ॉर डी निकालो, या two into A XOR two into B XOR two into C XOR two into D निकालो, एक ही बात है। क्यों? क्योंकि देखिए अगर आप सिर्फ ए बी सी डी का ज़ॉर करेंगे, पहले इस वाले ऊपर वाले को सॉल्व कर लेते हैं, ए बी सी डी का ज़ॉर, तो this is one, this is zero, this is one, this is zero, this is one and this is zero again. ठीक है, तो ये आया आपका सबका ज़ॉर किया तो अब टू से मल्टीप्लाई किया तो नीचे से एक बिट इंट्रोड्यूस हो जाएगी। अगर ए बी सी डी आपका ये है तो two into A B C D आपका क्या होगा, इसमें नीचे से एक जीरो इंट्रोड्यूस हो जाएगा तो ये हो जाएगा one zero one zero one zero. That is what upper thing is. अब नीचे वाले का अगर आपको ज़ॉर करना है तो आपको कैसे मिलेगा, पहले नीचे से एक जीरो डाल दीजिए, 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 अब ज़ॉर कीजिए। ठीक है, तो सेम ही बात रहेगी, तो आपको one zero one zero one zero one zero already मिल रहा है। ठीक है, तो that does not impact your answer, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम देखेंगे तो जाकर सबमिट हो चुका है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। लास्ट बात से जो इम्पैक्ट पड़ता वो सिर्फ ये पड़ता कि आप सिर्फ ज़ॉर करते चले जाएँ वैल्यू के साथ और एंड में टू इंटू आंसर रिटर्न कर दें। ठीक है, दो दोनों तरह से आप जैसे भी करना चाहें हो जाएगा ये। Thank you very much, see you next question.